आप देख रहे हैं जेक्स न्यूस 36 गट अज निलामी की प्रक्रिया पूरी गी गई जी सरवताएंगे ग्राम मुरपार में ठेका हुआ है इसके बारे में बता है आज मुरपार के फलोध्यान में निलामी रखा गया था जिसमें जिसमें जो प्रतम नि विदा करता है जिसकी सबसे ज्यादार था गोरेलालस सथाहु जी साढ़े-तीन लाख रूपय नेTIN लाख पचास जाհ रूपया में इसको प्रतम इस्धान रहा और दूसरे स्थान में जैसा हूँ जो 2,31,000 रुपया में रहा, 3,31,000 रुपया में दूसरे स्थान पर रहा इस प्रकार से जो प्रथम 3,50,000 रुपय था उसी के दिलामी यहाँ पर दिया गया है हमारे सास्कुत दियान रुपडी मुरपार विकासखन पामगर्श सिविरी नराइंट जीला जांगीर चांपक का फल बहार आम 2022-23, निलामी 23-24, दिनांग 13-4, 2023 को रखी गई थी जिसमें 11 निविदा करताओं निलामी लेने हिती निविदा भरे थे और इसके प्रक्रिया के तहस समीती के द्वारा यह प्रक्रिया अपनाई गई और निलामी करवा ही की गई जी सहमत है, इसमें हमें जो सिविरी नराइन का गोरे लाल साहो जी है उसने सरकारी बोली हम लोग 2,10,000 रखे थे उसने साड़े तीन लाक रुपिय में अपना निविदा भरा था और गोरे लाल साहो को सास्कुद्याम रोपी मुरपार की निविदा के धिक्तम बोली होने के करण निलामी जी गई है इसमें कुरी समीती और विभाग भी शेहमत है मेरा नाम एचन दिवाका रुद्यान अधिक्छाक सास्की उद्यान रोपी कर्नौत विकासकन बमनिंडी जीरा जांगिर चांपा शत्तिसगर हमारे ग्राम पंचायत मुरपारव के सास्की उद्यान में हर साल की तरह इस साल भी आज निविदा के माध्याम से सबढ़ितर किया गया ता जिसमें 11 लोग निविदा अपना जम्मा किये थे जिसमें सभी ने अपना गुप टलिफाफा के माध्यम से निविदा जम्मा किये उसमें जनपत सडस से जील्यापंचायत सडस अभी उपश्थित ते। और उसके पास चात सबसे ज्यादा निविदा में रास्टी था तीन लाग पचास जा रुपए और इस तरह से उनको नियमा नुसार निविदा उनके पक्ष में आया नीरच हुटे सरपंच मुडपारगो